प्रधान मंत्री नरेंदर मौदी जी की जन्मकुली क्या कहती है क्या वो तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे जिस प्रकार से देश के अंदर आंदोलन हो रहे हैं विपक्ष एक जुट होकर किसी भी तरह से कि देश के प्रधान मंत्री का अश्मेक यग रोकने की तैयारी कर रहे है क्या मोदी जी की जनकुल्ली में उनके जो अभी दशा चल रही है गोचर चल है और देश की जो जनकुल्ली है जिसको मैदनी जोतिश कहते हैं उसके आधार पर मोदी जी विपक्ष को धारशाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे दोस्तों नरेंद्र मोदी जी की जनकुल्ली में मंगल की महा दसा चल रही ए है और और व्रिप्षिक लगन और व्रिप्षिक राशी यह देश के परदान मंत्री नरेंदर मोधी जी की बंधी मैंने नरेंद्र मोदी जी की जनकुली के बारे में कई बार चर्चा की और जो मैंने भवश्यवानी उनके बारे में की अभी तक वो सत्य साबित होती हुई आई है और इस बार की जो मेरी भवश्यवानी है वो पहले से भी ज़्यादा यहां पर मैं कहूंगा मैं इसको इस वीडियो के अंदर आपको डेप्थ में बताऊंगा सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं विपक्ष के बारे में विपक्ष का जो सबसे बड़ा चहरा था बिहार के मुख्य मंतरी नितिश कुमार्जी थे और इस बारे में जब इंडिया नाम से गठबंदन बना पूरा देश और विपक्ष ये कह रहा था कि जो इंडिया गठबंदन बना है इस बार भारते जंत अपार्टिक और मोदी जी को जमका टक कर देंगे और उनको परधान मंतरी नहीं बननी दे जाएगा दोस्तों मैंने उस समय कहा था कि मोदी जी के जिस परकार के ग्रहे नक्षत्र और गोचर चल रहे हैं उसमें मोदी जी सभी को धाराशाही कर देंगे और कुछी समय बाद देखने को मिला कि बिहार के अंदर जो गठबंदन चल रहा था नितिश कुमार का आरजेडी लालुक के साथ वो समाप्त करके नितिश कुमार भारते जंता पार्टी के एलाइंस में आ गे तो भारते जंता पार्टी की बहुत बड़े जीत मैं इसको कहूंगा क्योंकि विपक्ष के बाद जो सबसे बड़ा चहरा था कॉंग्रेस पार्टी के बाद वो भारते जंता पार्टी के सपोर्ट में आ गया है इसके बाद ममता बनर जी मैंने हमेशा कहा है कि ममता बनर जी की जनकुर्डी जो है नरेंदर वो दी जी के कंपेरिजन में कहीं नहीं ठहरती अब यदि हम बात करें देश के सबसे बड़े पार्टी जो अब तक रही है देश के अंदर कॉंग्रेस पार्टी इसमें मेंली राहुल गांदी और क्रियंका गांदी इन दोनों की जनकुर्डी मैं कहूंगा बहुत अच्छी जनकुर्डी है लेकिन मोधी जी के कंपेरेजन में इनकी जनकुर्डी बहुत ही कमचोर है इसलिए राहुल गांदी जी और पियंका गांदी को अभी बहुत इतजार करना पड़ेगा उनको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी यदि उनको सत्ता में वापस लोटना है बाकी दोस्तों आप देखेंगे कि देश के अंदर इस समय यदि हम देखें कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा ही नहीं विपक्ष मुद्दा लाता है लेकिन वो एक्जिस्ट नहीं कर पाता है या उस पे कल विपक्ष एक जुठ होकर हमला नहीं बोल पाता है वहीं दूसरी ओर सत्ता पश भारत्य जन्ता पार्टी लगातार यदि हम चुनाव के नजजी समय की बात करें जैसा कि मोदे जी का स्लोगन भी रहा है विक्षित भारत सबका साथ सबका विखास पर कारे कर रही है एक जो बहुत समय से मैं कौँगा लंबित गुद्दा था राम मंदिर का उसका भी उद्गाटन हो गया है और विदेश के अंदर जो कि अभी प्रेंडिंग भी चल रहा है आबू धावी के अंदर सनातन धर्म के लिए बहुत बड़ी मैं कौँगा की खुशी की बात है कि वहां पर भी मंदिर का निर्मान हो गया है और इसका जो शरे जाता है वो देश के परधान मंत्री नरिंदर मोतीजी को चाता है अभी बहुत सारे मुद्दे हैं जो कि भारते जन्ता पार्टी स्टेप बाई स्टेप देश के लिए और भारते जन्ता पार्टी के लिए मैं कौँगा शुप संकेत है भागों बहुत सारी को ने यह मिझा चाहा था कि क्या जोके तिसरी बार कि देश के परधान मंत्री पनरे कि तो निश्चित रूप से देश पर देश परधान मंत्री बनने चाह रहे हैं जादक सीट की बात है कि कितनी लोग समा में सीट मिलेगी तो बेरी भवश्यवानी यह है कि लगभग जितनी सीटे पहले मिली थी उससे फोड़ा बहुत उपर नीचे सीट हूँगी लेकिन एसलिट मेजोरिटी में भारते जंता पार्टी क सरकार बनेगी नरेंद मौदी जी तीसरी बार देश के परधान मंत्री बनेगी दोस्तों हमने बहुत सारे वीडियोज देश की भवश्यवानी विदेशी भवश्यवानी की हैं यदि आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट वोक्स में अपनी बरते डिट करके आपको reply करेगी दोस्तों यदि आप किसी particular topic पर वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट बोक्स में वो लिख कर भेजे हमारा प्रियास रहेगा कि उस topic पर वीडियो आपके लिए पनाए यदि आपको ये वीडियो पसंद आये तो like करे शेयर करे चैनल को सब्सक्र सब्सक्राइब करें और हमारी लेटिस्ट वीडियो कि प्राप्त करने के लिए बैल आइकोन का बटन अवश्य दबाएं आज के लिए किवल इतने ही एक नए टोपिक के साथ मैं उसे फिर मिलूंगा तब तक के लिए हरे कृष्णा